नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो है हम लोग क्लास 11 का बीएसटी का top most VVI 40 MCQ type questions देखने वाले हैं, जो कि बहुत सारे क्वेश्चंस कल के एग्जाम में यहीं से आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चंस बार-बार जैक की तरफ से पूछे जाते हैं क्लास 11 में। और अगर चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे के वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए, और जल्दी जल्दी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि इसके बाद आप लोगों का लगातार जो है क्लास ट्वेल्व का धुआंधार तैयारी चलने वाला है। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं क्या पूछा गया यहाँ पे, बिजनेस is. तो दोस्तों बिजनेस क्या है, व्यवसाय क्या है? तो व्यवसाय जो है आपका आर्ट भी है और साइंस भी है, बोथ जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आर्ट एंड साइंस यानी व्यवसाय कला और विज्ञान क्या है, दोनों है। ऑप्शन जो होगा थ्री करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्या पूछा गया, the occupation in which people work for other and get remuneration in return is. ठीक है, यानी बोला है क्या कि वह क्रिया जिसमें लोग क्या करते हैं, नियमित रूप से दूसरे के लिए कार्य करते हैं और बदले में पारिश्रमिक प्राप्त करते हैं। ठीक है, नियमित रूप से कार्य कर रहे हैं और उसके बदले में आपको पारिश्रमिक मिल रहा है, तो वो तो आपका रोजगार होगा ना, वो क्या होगा, रोजगार होगा, इंप्लॉयमेंट होगा। ठीक है, अगर एक दिन में काम करके आपको पैसा मिलता है पर डे के हिसाब से, तो वो आपका होता दिहाड़ी, वेजेस होता, मजदूरी होता, जो इस बार के मॉडल पेपर में दिया है। और जो बार बार आप लोग देख रहे हैं क्वेश्चन पूछा गया रेम्यूनरेशन मिलता है, तो वो आपका क्या होगा, इंप्लॉयमेंट होगा। ठीक है, क्लियर हो गया ये चीज, ये चीज को क्लियर रखिएगा। वेजेस और एम्प्लॉय, वेजेस और एम्प्लॉयमेंट में दोनों में अंतर है, ये क्या होगा, रोजगार होगा। आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया देखिए, इन बोला है यहाँ पे in broader sense economic activities may be divided into. ठीक है, विस्तृत रूप से रूप में आर्थिक क्रियाओं को बांटा जा सकता है। तो विस्तृत रूप में पूछा है, तो विस्तृत रूप में आपका बिजनेस भी करेक्ट है, प्रोफेशन भी करेक्ट है, एम्प्लॉयमेंट भी, ऑल ऑफ this जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा, व्यवसाय, पेशा, रोजगार, ऑप्शन डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ऑल ऑफ this. आगे देखिए पूछा क्या है, industry is a part of. ठीक है, यानी उद्योग अंग है, तो उद्योग किसका अंग है, उद्योग जो है व्यवसाय का अंग है, ऑफ बिजनेस करेक्ट होगा। ठीक है, क्लियर है, उद्योग जो है व्यवसाय का अंग है, आपका ऑप्शन वन करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्या पूछा गया है, माइनिंग is an, तो mining is an extractive industry होगा, यहाँ पे ऑप्शन टू जो है बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, यहाँ पे आपका माइनिंग क्या होगा, आपका ऑप्शन टू। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हैं क्या पूछा है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री is. तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री का मतलब होता है कपड़ा उद्योग। क्या होता है, कपड़ा उद्योग। तो कपड़ा उद्योग कैसा में आएगा, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल प्रक्रियात्मक उद्योग के अंतर्गत आएगा, यानी प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है। ठीक है, जितना भी टाइप का इंडस्ट्री है आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ के जाइएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देख सकते हैं क्या पूछा गया है, which of the following is the widest scope. ठीक है, निम्न में से किसका क्षेत्र सबसे व्यापक है, तो किसका क्षेत्र सबसे व्यापक है, यहाँ पे आपका व्यवसाय जो होगा, बिजनेस जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा, बिजनेस जो होगा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, यहाँ पे व्यवसाय करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 8, trade in which first import and then export is done is called. ठीक है, तो इसका 8 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा? 8 का ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, इंटरपोर्ट ट्रेड जो होगा करेक्ट आंसर होगा। इसको कुछ कुछ चीजों का परिभाषा आप लोग याद करके जाइएगा, जिसमें पहले आयात फिर निर्यात किया जाता है, ऐसे व्यापार को क्या कहते हैं? पूर्ण निर्यात जो है व्यापार कहते हैं। ठीक है, पूर्ण निर्यात व्यापार कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेसेस। तो ऑब्जेक्टिव क्या है भैया? अर्निंग प्रॉफिट करना पहला ऑप्शन दिया है, ठीक है, दूसरा दिया है प्रोवाइडिंग सर्विस करना, या फिर दोनों ही, सर्विस भी प्रोवाइड करना और साथ साथ में आपका क्या अर्न प्रॉफिट करना भी जो है करेक्ट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा option number 3 is the correct answer. ठीक है, इसका 3 जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। व्यवसाय का उद्देश्य क्या है? आपका लाभ और सेवा दोनों जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The industry which provide supports support service to other industry is known as. तो देखिए, किसी इंडस्ट्री को अगर सपोर्ट प्रदान कर रहा है, सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, तो that means हमने आगे भी बताया कि तृतीयक क्षेत्र जो तीसरा जो सेक्टर होता है, थर्ड जो सेक्टर होता है, tertiary sector, it is also known as tertiary sector को हम लोग किस नाम से जानते हैं? सर्विस सेक्टर के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट होगा यहाँ पे, टर्सरी सेक्टर। आप लोग जो बच्चे हैं वो कमेंट कीजिएगा प्राइमरी इंडस्ट्री और सेकेंडरी इंडस्ट्री का क्या और दूसरा नाम है, प्राइमरी, प्राइमरी इंडस्ट्री को और किस नाम से जानते हैं और सेकेंडरी इंडस्ट्री को और किस नाम से जानते हैं, और इसका एग्जांपल भी बताइएगा। देखते हैं कितने सारे बच्चे इसका करेक्ट आंसर देते हैं। ठीक है, पता चल गया, जहां आपका जो सहायता का बात होगा तो समझ जाइएगा कौन सा उद्योग होगा, तृतीयक होगा। कौन सा होगा? तृतीयक उद्योग के अंतर्गत आएगा, याद रखिएगा। ठीक है, आगे देखिए क्या पूछा है, converting raw material into finish goods. बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है। रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में बदलने की जो प्रक्रिया होती है, ठीक है, कच्चे माल को जो है आपका क्या बोला यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कच्चे माल को तैयार माल में परिवर्तित करना या परिवर्तित करना, सृजन करना क्या कहलाता है यहाँ पे। तो ये जो है आपका किसके अंतर्गत आएगा, यहाँ पे 11 का जो है ऑप्शन नंबर 4 जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। फॉर्म यूटिलिटी, हम किसी चीज का जो है गुणवत्ता, जैसे सिर्फ आलू था, आलू से हम क्या बना दिए, उसकी गुणवत्ता को बढ़ा के उसको पोटैटो चिप्स बना दिए। क्या बना दिए? चिप्स का पैकेट। ठीक है, तो क्या हुआ, उसको क्वालिटी में क्या हुआ, इंक्रीज हुआ, उसकी उपयोगिता क्या हुई, बढ़ी ना। तो यहां पे आपका फॉर्म यूटिलिटी जो होगा परफेक्ट आंसर होगा। ठीक है, रूप उपयोगिता, उसके रूप में क्या किए, परिवर्तन किए। ठीक है, समय उपयोगिता नहीं होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 12 क्या पूछा है, business risk is not likely to arise due to. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, 12 का बिल्कुल ऑप्शन नंबर 2 सही सोचें आप लोग। ठीक है, गुड मैनेजमेंट होगा। ठीक है, व्यवसाय जोखिम होने की संभावना नहीं होती है जिसे अच्छे प्रबंध का नॉलेज होगा, गुड मैनेजमेंट का नॉलेज होगा उसे। ठीक है, आगे देखिए क्या पूछा है, sole scope of sole trading is.
तो जो सोल ट्रेडिंग होता है, एकाकी व्यापार होता है, उसका कार्य क्षेत्र कैसा होता है? तो तेरह का जो है आपका एकाकी जो कार्य क्षेत्र होगा उसका कार्य क्षेत्र क्या होता है? असीमित होता है, अनलिमिटेड। थर्टीन का करेक्ट आंसर होगा लिमिटेड होता है। थर्टीन का क्या होगा? लिमिटेड होगा। जो एकाकी व्यापार होता है उसका कार्य क्षेत्र क्या होता है? सीमित होता है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे सोल बोला है ना, तो सोल वालों का जो आपका लिमिट होगा वो लिमिटेड होगा, ठीक है। एकाकी व्यापार का जो कार्य का क्षेत्र होगा ना वो लिमिटेड होगा, ठीक है। आगे देखिए क्या बोला है question number fourteen, the greatest difficulty of sole trader is. तो जो ग्रेटेस्ट डिफिकल्टी होता है सोल ट्रेडर का वो क्या होता है? तो इसका अगर आप लोगों ने सर्च किया होगा या बुक में पढ़ा होगा तो सोल ट्रेडर का ग्रेटेस्ट डिफिकल्टी जब बोलता है ना तो उसको हम कहते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी फॉर डेप्ट। क्या कहते हैं? अनलिमिटेड लाइबिलिटी फॉर डेप्ट। तो यहाँ पे क्या लिखा होना चाहिए था? अनलिमिटेड लाइबिलिटी होना चाहिए था, ठीक है। तो उस तरह से ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होता है, ठीक है। यहाँ पे टाइपिंग में शायद मिस्टेक हुआ है, ठीक है। अनलिमिटेड लाइबिलिटी करेक्ट आंसर होगा, असीमित जो है दायित्व ठीक होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख सकते हैं क्या पूछा है, which of the following is not a characteristic of sole trading business. तो सोल ट्रेडिंग बिजनेस का कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है? तो यहाँ पे आपका नहीं पूछा है। देखिए ये तो पहला तो है, it is owned by one person, sole का बात किया है तो एक ही पर्सन से, ठीक है। उसके बाद देखिए ये भी सेकंड नंबर भी सही है। उसके बाद अगर हम लोग देखें फिफ्टीन का थर्ड नंबर, थर्ड नंबर भी बिल्कुल सही है, the whole profit belongs to the sole proprietor, ये भी सही है, थ्री भी सही है ना। तो फोर नंबर देखिए यहाँ पे गलत है, प्रोप्राइटर हैज लिमिटेड लाइबिलिटी। क्या स्वामी का लिमिटेड लाइबिलिटी होता है? नहीं, उसका बहुत सारा दायित्व होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है करेक्ट होगा, नहीं पूछा था, नॉट पूछा था, इसलिए आपका क्या करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। यानी एकाकी व्यापार की विशेषता नहीं पूछा है, सब कोई विशेषता है इसका। ये जितना भी देख रहे हैं, एक स्वामी का एक व्यक्तित्व होता है, इसका अस्तित्व अपने स्वामी से अलग नहीं होता है, इसका सारा लाभ एकाकी व्यवसायी का होता है, ये सब सही है, लेकिन किसको छोड़ के? व्यवसायी का सीमित दायित्व होता है, इसका सीमित दायित्व नहीं होता, इसका असीमित दायित्व होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होगा, नहीं पूछा था इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, बार बार जैक की तरफ से पूछा जाता है। Membership of Hindu, Hindu family business is required acquired, ठीक है, membership of in joint Hindu family business is acquired. तो यहाँ पे 16 का जो है करेक्ट आंसर होगा option number two, by birth, यानी संयुक्त हिंदी हिंदू जो है परिवार व्यवसाय में सदस्यता प्राप्त कैसे होती है? जन्म से ही जो है उसकी सदस्यता प्राप्त हो जाती है, ठीक है। आप लोग देखते हैं ना टीवी सीरियल्स वगैरह पे दिखाया जाता है, ठीक है, अच्छी बात है आप लोग सीरियल वगैरह नहीं देखते हैं। ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा, यहाँ पे याद रखिएगा, जन्म से जो है संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय की सदस्यता प्राप्त होती है, ठीक है। आगे देखिए 17 में क्या पूछा गया, arrangement of residential accommodation at the reasonable rates for the members is done by, यानी 17 नंबर में पूछा गया है, हिंदी में देख लीजिए, अपने सदस्यों को आवासीय मकान उपयुक्त दरों पर उपलब्ध कराता है, ठीक है। तो 17 का करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल गृह समिति के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गृह समिति यानी हाउसिंग कोऑपरेटिव जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए 18 पे देख लेते हैं क्या पूछा गया है।
रजिस्ट्रेशन ऑफ पार्टनरशिप इज, तो देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ऑफ पार्टनरशिप इज, यहाँ पे देखिएगा आप लोग बुक वगैरह में लिखा है कि इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत it is not compulsory to registered a partnership firm, the firm does not have a separate legal entity, ठीक है। तो यहाँ पे इसके हिसाब से तो वॉलेंट्री होना चाहिए, ऐच्छिक होना चाहिए, ठीक है। इसका आंसर आप लोग क्या मानते हैं? मेरे हिसाब से जो है वॉलेंट्री बिल्कुल सही है। रजिस्ट्रेशन ऑफ पार्टनरशिप जो होगा वो क्या होगा, वॉलेंट्री होगा, ठीक है। तो कहीं पे एक बुक पे नेसेसरी भी दिया है, कहीं कहीं वॉलेंट्री भी दिया है, तो मेरे हिसाब से वॉलेंट्री सही होगा। 1932 एक्ट के तहत जो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है उसके तहत जो है ऐच्छिक होता है 1932 के तहत, आप लोग चेक कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ वॉलेंट्री होना चाहिए यानी ऐच्छिक होना चाहिए, ठीक है। आप लोग वैसे बताइएगा आप लोग क्या मानते हैं, साझेदारी व्यवसाय का पंजीयन कराना क्या है, ऐच्छिक है या आपका अनिवार्य है? आप लोग नीचे बताइएगा आवश्यक है या ऐच्छिक है। चलिए आगे देखते हैं। एथिक्स आर इंपॉर्टेंट फॉर, 19 का पूछा है एथिक्स आर इंपॉर्टेंट फॉर। तो देखिए एथिक्स तो आपका वर्कर्स के अंदर भी होना चाहिए, टॉप लेवल मैनेजर्स के अंदर भी होना चाहिए या मिडिल लेवल, सबके अंदर, यानी आप लोगों के अंदर भी एथिक्स होना चाहिए, नैतिकता होनी चाहिए। आप लोगों में नैतिकता है तभी ना अभी आप लोग पढ़ने के लिए आए हैं, ठीक है। लेकिन नैतिकता और अच्छी तब होगी जब आप लोग क्लास 12 का शुरू से तैयारी करेंगे, ठीक है, साथ में जुड़ करके। चलिए देखिए नैतिकता महत्वपूर्ण होती है कर्मचारियों के लिए भी, उच्च स्तरीय प्रबंध के लिए, मध्य स्तरीय प्रबंध, यानी सभी के लिए जो है नैतिकता आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर 20 देख सकते हैं, the minimum number of members in a cooperative society is. तो 20 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, 20 का ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे 20 का 4 करेक्ट हो जाएगा, 10, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सहकारी समितियों में सदस्यों की न्यूनतम संख्या होती है, तो क्या हो जाएगा, 10 जो होगा 4 करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 21, 21 का जो है what is the responsibility, uh, of business towards the government. तो 21 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, चाहे helping of economic development of our country का बात करें, लॉ ऑफ अबाइडिंग का बात करें, टैक्स पेइंग टैक्सेस ऑनेस्टली इसका बात करें, जितना भी दिया ये सारा करेक्ट है, ऑल ऑफ दिस जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यानी व्यवसाय का सरकार के प्रति उत्तरदायित्व क्या होता है, जितना भी ऑप्शंस दिया है वो सारा जो है सही है, ऑल ऑफ दिस जो होगा करेक्ट आंसर होगा, इसको सारा नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या चलते हैं, question number 22, the objective of a company are specified. तो 22 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, 22 का यहाँ पे जितना भी देख रहे हैं 22 में भी, चाहे by prospectus, by article association, by memorandum of association, by certificate of, uh, commencement, ये जो 22 है ना दोस्तों, इसका याद रखिएगा, जब भी स्पेसिफाइड लिख दे कंपनी का तो हमेशा याद रखिएगा by memorandum of association correct answer होगा, ठीक है, याद रखिएगा हमेशा इस चीज को। ये क्वेश्चन पूछा गया है बार बार जैक की तरफ से। तो यहाँ पे क्या होगा, बाय मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो होगा ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, संस्था प्रलेख के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या चलते हैं 23, Which is the most stable form of business organisation, तो 23 का जो है मोस्ट स्टेबल पूछा है, तो याद रखिएगा जॉइंट स्टॉक कंपनी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्या पूछा गया देख सकते हैं। ये व्यावसायिक संगठन का कौन सा प्रारूप सबसे अधिक अस्थायी होता है, तो संयुक्त पूंजी वाली कंपनी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। अगला भी क्वेश्चन जो उसी से रिलेटेड है, in which of the, in which form of business organisation there is a separation between owners, ownership and control. तो याद रखिएगा जब ऑनरशिप एंड कंट्रोल का बात करें, जहां ऑनरशिप और कंट्रोल अलग होता है तो उसको हम किस में रखते हैं, जॉइंट स्टॉक कंपनी, इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इसका क्या होगा, संयुक्त पूंजी वाली जो कंपनी है वो करेक्ट आंसर होगा। व्यवसाय संगठन के किस रूप में स्वामित्व एवं नियंत्रण के बीच अलगाव पाया जाता है, संयुक्त पूंजी वाली कंपनी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Primary, uh, objective of establishing, uh, public enterprises is 25 का जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, प्रोवाइड जो है सर्विस करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यानी सार्वजनिक उपक्रम की स्थापना मूलभूत उद्देश्य होता है सेवा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं 26, for Indian, uh, economy public enterprises is, तो 26 का करेक्ट आंसर होगा नेसेसरी, ऑप्शन नंबर 1 जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। भारतीय, uh, भारत की अर्थव्यवस्था के लिए सरकारी उपक्रम है आवश्यक, ठीक है। चलिए 27 नंबर देख लीजिए क्या बोला है, the maximum number of members in a public limited company is, तो 27 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, अनलिमिटेड। क्या होगा, public company, public limited company का बात किया है मैक्सिमम नंबर का, तो अनलिमिटेड होगा। अगर लिमिटेड बोलता तो बताइए क्या होगा, यहाँ पे मैक्सिमम बोला है तो मैंने बता दिया अनलिमिटेड, अगर लिमिटेड बोलता तो क्या करेक्ट आंसर होता, जल्दी कमेंट करके बताइए आप लोग, ठीक है। कि एक सार्वजनिक कंपनी के सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है कितनी, असीमित, याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए 28 number, which of the following is not auxiliary active, activity to trade, ठीक है, यानी निम्न में से कौन व्यापार की सहायक क्रिया नहीं है, तो कौन नहीं है भैया, माइनिंग, ठीक है, माइनिंग जो होगा ऑप्शन नंबर 3 जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, बाकी सभी है। आगे देखिए यानी खनन होगा, ठीक है। 29 नंबर क्या पूछा, private company is one, is one in which, ठीक है, तो 29 का जो है ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट होगा, transfer of share is restricted, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट होगा। 29 का option number 1 is the correct answer, अंशों के हस्तांतरण पर प्रतिबंध। 30 नंबर देख सकते हैं क्या पूछा है, life insurance corporation is an example of, L I C के बारे में पूछा है, ठीक है, ये किसका एग्जाम्पल होगा, तो ये देखिए पब्लिक कोऑपरेटिव जो होगा इसके अंतर्गत आएगा, याद रखिएगा। 30 का जो है करेक्ट आंसर किस क्या आएगा, option number 3 public cooperation जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, पब्लिक कॉर्पोरेशन करेक्ट होना चाहिए इसमें, ठीक है, वह सार्वजनिक निगम का।
Option number three is the correct answer. देखिए फिर आ गया सोल ट्रेडिंग से related question. Sole trading is best when, कब कहा जाता है बेस्ट? 31 का करेक्ट आंसर होगा option number one, little capital is required, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए एकाकी व्यापार होगा ना, सोल ट्रेडिंग होगा तो ऑफकोर्स है कि कम पूंजी की आवश्यकता होती है जब एकाकी व्यापार चलाएंगे। 32, company whose business links are expanded in more than one country, ठीक है, यानी एक कंट्री से ज्यादा अगर रहे तो वो क्या कहलाता है? ऑफकोर्स है भैया मल्टीनेशनल कंपनी कहलाएगा। जैसे टाटा, टाटा का हमारे देश में नहीं है बल्कि वो पूरा इंटरनेशनल हो चुका है, विदेशों में भी उसका ब्रांचेस है। चलिए आगे क्वेश्चन पूछा गया था, इसका जो है आप लोगों को समझ में आ गया, कंपनी जिसका व्यवसाय एक देश से अधिक देश में फैला बहुराष्ट्रीय कंपनी कहलाता है। 33 देखिए एमएनसी के बारे में पूछा है, मल्टीनेशनल कंपनी के बारे में, है ना। Centralise control in MNCs is exercised by, तो 33 का करेक्ट आंसर होगा हेडक्वार्टर्स। देखिए बहुराष्ट्रीय कंपनियों में केंद्रीकृत नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? जो हेडक्वार्टर है रहते हैं उनके द्वारा जो है इन सब कंपनियों पे क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाता है, मुख्यालय के द्वारा किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Emergence of e commerce was in, तो देखिए बहुत सारे बुक में अलग अलग क्वेश्चंस दिया हुआ है, लेकिन जो हम लोगों ने पढ़ा है emergence of e commerce was in, तो वो 1970 जो होगा करेक्ट आंसर होगा, याद रखिएगा। ई कॉमर्स का प्रादुर्भाव हम लोग क्या मानते हैं, 1970 से मानते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए ई कॉमर्स का मतलब क्या होता है, ई कॉमर्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, एकदम नोट कर लीजिए और यही क्वेश्चन आप लोग का रह सकता है, ठीक है। 35 का करेक्ट आंसर होगा। ई कॉमर्स का मतलब होता है, ई कॉमर्स मीन्स होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 35 के बाद 36, अच्छा 35 का हिंदी में भी देख लीजिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स होगा, करेक्ट आंसर होगा। Next question 36, social responsibility of entrepreneur is, तो क्या होता है थर्टी, थर्टी सिक्स का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा टूवर्ड्स ऑल होगा करेक्ट आंसर। क्या होगा? टूवर्ड्स ऑल जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यानी उद्यमी सार्वजनिक उत्तरदायित्व है क्या, सभी के प्रति, चाहे वो सरकार हो, ग्राहक हो, समाज हो, जितना भी ऑप्शन दिया वो सभी के प्रति जो है करेक्ट आंसर होगा। देखिए आगे क्वेश्चन पूछा 37 number, in e business payment is done mostly through, किसके थ्रू से जो है ई बिजनेस का पेमेंट किया जाता है? तो 37 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 1 क्रेडिट और डेबिट कार्ड के थ्रू, जैसे हम लोग करते हैं अभी, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पता चल गया ई व्यवसाय में भुगतान मुख्यतः डैश के द्वारा किया जाता है, क्रेडिट एवं डेबिट कार्ड। चलिए 38 देखते हैं, the spirit of social responsibility increase. 38 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा? सेल्स होगा, स्कोप ऑफ मार्केट होगा, prestige, prestige of the institutions होगा। ये जितना भी ऑप्शन है सारा करेक्ट है, ऑल ऑफ this होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना में वृद्धि करती है, तो यहाँ पे ऑल ऑफ this जो होगा करेक्ट आंसर, चाहे बिक्री हो, बाजार का क्षेत्र हो या संस्था की प्रतिष्ठा हो, करेक्ट आंसर होगा। 39 नंबर पूछा है, carbon monoxide is Emitted by automobiles directly increases, तो 39 का करेक्ट आंसर होगा एयर पॉल्यूशन जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ऑटोमोबाइल्स द्वारा कार्बन मोनोऑक्साइड छोड़ना प्रत्यक्ष रूप से वृद्धि करता है, क्या वृद्धि करता है? वायु प्रदूषण को वृद्धि करता है, ठीक है। तो ये था आप लोगों का क्वेश्चंस में से, ठीक है। तो आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 40 क्या पूछा गया है, लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे, which of the following is not economic activity, ठीक है। आप लोग जो है कोई भी दिक्कत होगा आप लोग का व्हाट्सअप ग्रुप बना दिया गया है, आप लोग का व्हाट्सअप ग्रुप जो है आप लोग को मिल जाएगा। आप लोग कम्युनिटी टैब पे जाइएगा, वहाँ पे व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दिया है, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, वहाँ पे ज्वाइन कर जाइएगा। बहुत सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं जा रहा तो वीडियो का नोटिफिकेशन जाए नहीं जाए आप लोग विजिट करते रहेगा, आप लोग वीडियोस मिलता रहेगा, ठीक है। और क्लास ट्वेल्व के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम आईडी के साथ भी जुड़ जाइएगा। कोई भी दिक्कत होगी आप लोग वहां पे डायरेक्ट हमसे बातचीत कर सकते हैं, ठीक है। Extrovert A B H, extrovert A B H जो है इंस्टाग्राम का आईडी है, वहां पे हमसे डायरेक्ट आप लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है। और टेलीग्राम हो चाहे व्हाट्सअप ग्रुप लिंक हो, वहाँ पे भी नहीं मिलेगा तो आप लोग को दे देंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 देख लेते हैं क्या पूछा है। Which of the following is not an economic activity, not पूछा है, ध्यान दीजिएगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंतर्गत नहीं आता है। तो देखिए इकोनॉमिक एक्टिविटी में पहले हम लोग क्या करते हैं, लोग डिमांड करते हैं, ठीक है, डिमांड होता है जिन चीज़ों का उसका प्रोडक्शन होता है, फिर उसको हम लोग ट्रेड करते हैं, ठीक है, फिर हम लोगों को क्या करते हैं, प्रोफेशनल सर्विस देते हैं जिससे हमको कुछ पैसा मिल सके। जैसे हमारे घर तक कोई अगर गाड़ी में कोई चीज़ हमको छोड़ के जा रहा है तो वो बदले में वो हमसे पैसा लेगा ना, लेगा ही, ठीक है। तो वैसा प्रोफेशनल सर्विस जिससे कुछ अर्न होता हो, ठीक है। हम लोग कॉमर्स पे जो है इमोशंस का बहुत कम बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग बात करते हैं अर्निंग, थ्रू अर्निंग का बात करते हैं। तो यहाँ पे सभी पे देखिएगा कुछ ना कुछ अर्निंग का लेन देन का बात हो रहा है, जबकि समाज सेवा जो है इसके अंतर्गत नहीं आएगा, याद रखिएगा। आर्थिक क्रिया के अंतर्गत समाज सेवा नहीं आता है। निम्न में से कौन आर्थिक क्रिया नहीं है, तो समाज सेवा जो है आर्थिक क्रिया नहीं है, याद रखिएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने 40 क्वेश्चन कर लिया। हम देखना चाहते हैं कितने सारे बच्चे कॉमर्स के जुड़े हुए हैं, कमेंट कीजिएगा। अगर उस हिसाब से बच्चे रहे, ठीक है, तो जरूर आप लोग का नेक्स्ट पार्ट का भी वीडियो आएगा। और आप सबको एग्जाम के लिए, नेक्स्ट एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। और क्लास 12 में आप लोग कितने सारे बच्चे तैयारी करना चाहते हैं चैनल के साथ जुड़ के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इकोनॉमिक्स का अभी तक आप लोगों ने सेट 1 नहीं देखा, बहुत ही अच्छे से डिटेल के साथ एक्सप्लेन करके बताया। आप लोग इकोनॉमिक्स को भी साथ में अभी तैयारी कर लीजिएगा। इकोनॉमिक्स का जो है कॉमर्स और साइंस वालों से हार्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, इस बार भी हार्ड क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए मैंने पूरा डिटेल के साथ एक एक चीज को इकोनॉमिक्स को डिटेल में बताया। तो प्लीज जाके इकोनॉमिक्स का मॉडल सेट 1 को जरूर देख लीजिएगा। आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो बिल्कुल लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले। मिलता है दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।